नमस्कार, guddikipotli यूट्यूब में आपका हार्दिक स्वागत है। इस समय आप देख रहे हैं यूट्यूब पर guddikipotli. इस वीडियो में हम baby booties 3 to 9 months का part 3 बनाएंगे। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। Baby booties का part 3 बनाना शुरू करते हैं। 23 फंदे गिन लेंगे। 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 और 1 23। 23 फंदे गिनने के बाद इन 3 फंदों का हम एक फंदा सीधा बुनेंगे। 3 फंदों का एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सेंटर का उल्टा बुनेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। इन 3 फंदों का फिर से हम एक फंदा सीधा बुनेंगे। पहले आखिर का फंदा बुन लेंगे, फिर एक एक करके इनके ऊपर तीनों बाकी के दोनों फंदे हम गिरा देंगे और फिर आगे का फंदा फिर से हमारा उल्टा। आप देख सकते हैं ये फंदा हमारा सेंटर का है, ये दोनों सीधे, ये उल्टे, बॉर्डर हमारा दोनों ओर से बराबर चलेगा। इसी तरह से ये सिलाई पूरी करेंगे और बॉर्डर की वापसी सिलाई भी इसी तरह से बॉर्डर बनाते हुए बनाएंगे। उल्टी सिलाई भी हमने बॉर्डर की बना ली है। अब हम यहाँ से 23 फंदे बॉर्डर के बनाते हुए वापसी आएंगे। बॉर्डर के 23 फंदे गिन के बनाएंगे। इस बार बॉर्डर के हम पहले 23 फंदे बनाएंगे और इन 3 फंदों का 1, 2 और 3, इन 3 फंदों का हम एक फंदा सीधा बनाएंगे। एक फंदा हमने सीधा बना दिया। ये फंदा हमारा सेंटर का है जो उल्टा आएगा और फिर से 3 फंदों का एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। पहले एक फंदा ले लेंगे और इसे हम सीधा बुन लेंगे। इसके ऊपर हम दोनों फंदे पलटा देंगे तो 3 फंदों का एक फंदा बन जाएगा। इधर भी हमारे पास 23 है, इधर भी 23 है। 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18, 20, 21, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21। इधर भी 21 फंदे हैं और इधर भी 21 फंदे हैं। दोनों तरफ हमारे पास हमेशा फंदे 21 ही होने, घटाने के बाद 21 है, बनाने से पहले 23 थे। इधर भी पहले 23 थे, घटाने के बाद 21 रह गए। इधर भी बनाने से पहले 23 थे और घटाने के बाद 21 रह गए। दोनों ही बार हमारे पास फंदे हर बार बराबर होने चाहिए। अब हम बॉर्डर की सारी सिलाई पूरी करेंगे और वापसी सिलाई भी इसी तरह बॉर्डर की बनाएंगे। उल्टी सिलाई सारी बॉर्डर की बना ली है। इस पर हमको गिनकर 19 फंदे बॉर्डर के बनाने हैं। 19 फंदे हमने बना लिए हैं। अब फिर से हम इन 3 फंदों का एक फंदा करेंगे। 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, ये सेंटर का फंदा उल्टा, यहाँ भी हम 3 फंदों का एक फंदा करेंगे। पहले आखिर का फंदा बुन लेंगे, फिर एक एक करके उसके ऊपर 2 फंदे पलट देंगे, 3 फंदे रह जाएंगे। अब हमारे पास इधर भी 19 फंदे ही होने चाहिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 दूनी 18 और 1 19। 19 फंदे इधर हैं, 19 ही उधर हैं। आपको हर बार फंदे गिनने हैं, फंदे कमती या बढ़ती नहीं होने चाहिए। एक आधे फंदे की बात भी नहीं होना चाहिए। वैसे अगर हो जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप गिन कर करेंगे तो कभी भी एक फंदा भी कमती या बढ़ती नहीं होगा। उल्टी सिलाई हमने बना ली है। अब हम यहाँ से 3 फंदे छोड़ के 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 16 और 1, 17 फंदे हम बॉर्डर के बनाएंगे। 17 फंदे बना लिए हैं। अब हम फिर से इन 3 फंदों का हम एक फंदा सीधा बनाएंगे। एक फंदा सीधा बना लिया, सेंटर का फंदा उल्टा, आगे वाले 3 फंदों का फिर से हमको एक फंदा बनाना है। पहले 2 फंदे सिलाई पर उतार लेंगे, एक फंदा बुन लेंगे, इन दोनों के उसके ऊपर गिरा देंगे और हमारे पास इधर भी 17 फंदे बचेंगे। 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 और 1 17। आपको हर बार फंदे गिन कर बराबर करने हैं, फंदे कमती बढ़ती नहीं होने चाहिए। इसी प्रकार से हम सिलाई सारी बॉर्डर की बनाएंगे और उल्टी सिलाई भी हम बॉर्डर की ही बनाएंगे।
सारी सिलाई उल्टी बना ली है। बूट का हिस्सा हमारा बनकर तैयार है। अब हमको ऊपर से ये हिस्सा बनाना है। इसके लिए पहले हम 4 सिलाई डालेंगे, एक सिलाई सीधी, एक सिलाई उल्टी, फिर एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी। 4 सिलाई हमने बना ली है, एक सीधी एक उल्टी। अब हम ये डोरी डालने के लिए अब हम इसमें मोरी डालेंगे। मोरी डालने के लिए पहले हम 5 फंदे सीधे बुनेंगे। 1 2 3 4 5। 5 फंदे बनाने के बाद हम एक मोरी डालेंगे। मोरी डालेंगे। मोरी डालने के लिए हम 2 फंदों का एक फंदा करेंगे, साथ में मोरी डाल देंगे और सेंटर में हम 6 फंदे बुनेंगे। 1 2 3 4 5 6। फिर से 2 फंदों का एक फंदा कर देंगे, धागा अपनी ओर करेंगे और 7 फंदे सीधे बुनेंगे। 1 2 3 4। आप देख सकते हैं चौथा फंदा हमारा सेंटर का फंदा है, ये हमेशा सेंटर में ही रहना चाहिए। 4 हो गए, 3 फंदे मैं इधर बुनूंगी, 5 6 7। आप देख सकते हैं मोरी भी बिल्कुल दोनों ओर से बराबर आई है, इधर भी सेंटर के 3 फंदे से, इधर भी सेंटर के 3 फंदे से। यहाँ पर फिर 2 का 1 करेंगे, 2 का 1 करेंगे, बीच में 6 फंदे पहले की तरह बुनेंगे। 1 2 3 4 5 6। 2 फंदों का एक करेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे, मोरी जब डालेंगे तो आखिर के हमारे पास 5 फंदे सीधे हैं। इधर भी हमारे पास मोरी डालने से पहले 5 फंदे सीधे हैं। अब इसी तरीके से हमको जुराब का ऊपर का हिस्सा बनाना है, जिसमें आप डिज़ाइन भी डाल सकते हो जो आपने बेबी फ्रॉक पे डाला हो या बेबी स्वेटर पे डाला हो। और अब यहाँ से हम 7 सिलाई डालेंगे, एक सिलाई उल्टी एक सीधी करते हुए हम बूट का इतना हिस्सा बनाएंगे। मोरी के ऊपर भी हमने 7 सिलाई डाल ली है। अब हम बूट का बॉर्डर बनाएंगे। बॉर्डर बनाने के लिए हमें 6 सिलाई सीधी सीधी डालनी है।
6 सिलाई हमने बॉर्डर की भी सीधी सीधी बना ली है। अब हम सारे फंदे बंद कर देंगे। बूट हमारा बन गया है। अब हम धीरे धीरे 2 फंदे बुनेंगे, पीछे का एक फंदा इस सिलाई से उठाकर इसमें डाल देंगे। फिर से एक फंदा बुनेंगे, पिछला फंदा सिलाई से लेकर इसके ऊपर डाल देंगे। फिर से एक फंदा बुनेंगे, पिछले फंदे को सिलाई से लेकर इसके ऊपर डाल देंगे। इसी तरह से हमको सारे फंदे बंद कर देने हैं। सारे फंदे बंद कर लिए हैं। अब हम इसको भी, आखिरी फंदे को भी बंद कर लेंगे। धागे को कैंची से काट लेंगे, थोड़ा लंबा धागा काटेंगे, इसी से ही हम फिर इसकी सिलाई कर देंगे। कैंची से धागा काटने के बाद इसे हम धागे को निकाल लेंगे। इसी धागे को हम सुई में डालेंगे और सारी सिलाई हम कर देंगे। सुई में धागा डालेंगे। सुई में धागा डालने के बाद हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। ध्यान ये रखना है कि हमारा ये हर एक सरी, ध्यान ये रखना है कि हर एक सरी आपस में मिलती रहे, ऐसा ना हो कि कुछ कोई आगे आ जाए और कोई पीछे चली जाए, वो सिला हुआ अच्छा नहीं लगता। हम आमने सामने रखकर इसकी सिलाई शुरू करेंगे। अब हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हम धीरे धीरे आपस में इसको जोड़ते चले जाएंगे। इधर से ये लेंगे एक, इधर से इसका पहला वाला लेंगे, इधर से इसका दूसरे का लेंगे, इधर से इसका भी दूसरा लेंगे, फिर इधर से इसका तीसरा लेंगे, तीसरा फंदा ले लेंगे ये ऐसे, इधर से इसका भी तीसरा लेंगे। इसी तरह इसको सिलेंगे। आप देख सकते हैं ये तीनों बराबर आई हैं। इसी तरह से आपको मिलाते हुए सारी सिलाई करनी है। ये हर चीज़ आपस में बराबर आनी चाहिए, आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। आगे पीछे होने से अच्छी बनी हुई स्वेटर भी ख़राब हो जाती है। धीरे धीरे आपस में जोड़ते हुए मैं सीधा सीधा रख के सिलती हूँ। इधर भी मेरी साइड सीधी है, उधर भी मेरी साइड सीधी है। मैं दोनों ओर से सीधा रखकर स्वेटर को बुनती हूँ, सिलती हूँ।
बिल्कुल धीरे धीरे आपको सिलना है, धीरे धीरे सिलना है और बराबर आना चाहिए दोनों ओर से, दोनों ओर से आखिर तक हमको ऐसे ही सिलना है। आप देखिए सिलते हुए भी ये दोनों ओर की ये चीज़ हमारे बिल्कुल आमने सामने आई है। आमने सामने ही आनी चाहिए, तभी बूटी अच्छी बनेगी। अगर आगे पीछे ऊपर नीचे कर दिया तो अच्छी बनी हुई बूटी भी सुंदर नहीं लगेगी। पहले हम ऊपर से आमने सामने रखकर सिलेंगे, यहाँ पर हम इसको उल्टा करके थोड़ा सा पक्का कर देंगे। यहाँ पर मोटा है, आमने सामने लेने से वो पक्का नहीं होता। यहाँ का हम थोड़ा सा ऐसे ही सिल लेंगे, लेकिन तले का हम अलग तरीके से सिलेंगे। 6 से लेकर 9 महीने तक का बच्चा खड़ा होने लग जाता है। अगर नीचे से मोटा मोटा हो तो उसको चुभता है। बच्चे की स्किन बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, उसको चुभेगा और वो कह भी नहीं पाएगा। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करके फिर देखेंगे तला इसका हम कैसे सिलेंगे। सुई को निकाल लेंगे इधर से, यहाँ से जहाँ से हमने फंदे डाले थे वहाँ से एक एक धागा दोनों ओर से लेंगे और ऐसे इसको सिलते चले जाएंगे। दोनों ओर से पहला धागा, अब इधर से पहला धागा, फिर इधर का पहला धागा। इस तरह से पैर का तला हम इस तरीके से सिलेंगे। ऐसे सिलने से नीचे से मोटा नहीं होता, इसीलिए फंदे भी एक धागे से डाले थे ताकि नीचे का तले का सेंटर का हिस्सा मोटा ना हो, बच्चे को चुभे नहीं। इसी तरीके से सिलते हुए हम पैर का सारा तला सिल लेंगे। बूटी बनकर तैयार है, बूटी सिल ली है। अब हम इसके लिए डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के लिए हम धागा लेंगे और छोटे बच्चे की डोरी बनाने के लिए सिर्फ 50 इंच का धागा बहुत है। 50 इंच का धागा लेंगे और इसको हम डबल कर लेंगे।
धागे को काट लेंगे। यहाँ पर हम गांठ लगा देंगे और धागे को एक तरफ से हम कहीं पर अड़ा देंगे और फिर एक ओर से हम उस पर गोल गोल घुमाना शुरू करेंगे। एक तरफ से मैंने धागा बांध दिया है, एक तरफ से धागा मेरे हाथ में है। इसको हर बार एक ही ओर से नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे बहुत बार लेके जाएंगे तब तक जब तक इसमें इस तरह के बट बहुत ज़्यादा ना पड़ जाएं। आप देखिए इस तरह के बट कितने ज़्यादा पड़ गए हैं। जब तक इस तरह के बट बहुत ज़्यादा ना पड़ जाएं, पूरी डोरी पर इस तरह के बट ना पड़े, तब तक आप इसको डोरी बनाते चले जाएंगे। अब हम दूसरी ओर की डोरी निकाल के इसको यहाँ पर आपस में गांठ लगा देंगे। दोनों को गांठ लगा के इस डोरी के अंदर उंगली डालेंगे और इसे जोर से खींच लेंगे और उल्टी तरफ का घुमाना शुरू करेंगे। जैसे ही हम छोड़ेंगे ये डोरी अपने आप उल्टी तरफ को घूम जाएगी। अब हम इसके अंदर डोरी डालना शुरू करेंगे। डोरी हम ऐसे अपनी तरफ को कर लेंगे, इसकी ये साइड इधर कर लेंगे और इस यहाँ से क्रोशिया डालेंगे और यहाँ से हम क्रोशिया को निकाल लेंगे। डोरी का ये गोल हिस्सा इसमें डालेंगे, दूसरी ओर का हिस्सा नहीं डालेंगे, उधर गांठ लगी हुई है वो नहीं चलेगा। और इसके अंदर अंदर हम हुक में डोरी को फंसा लेंगे। थोड़ा सा खोल कर इसमें चढ़ाएंगे, ये अपने आप घूम जाएगा। ऐसे निकाल लेंगे। फिर से आप घुमाएंगे इस तरफ से, यहाँ से डालेंगे और यहाँ से निकालेंगे। फिर से डोरी को घुमा लेंगे, उल्टा घुमाएंगे थोड़ा सा और इसमें क्रोशिए की हुक को फंसा लेंगे और इस तरीके से डोरी को हम निकाल लेंगे। अब हम इसका क्रोशिए इसकी ये चीज़ बनाएंगे। ये चीज़ बनाने के लिए आपको 3 उंगलियों पर धागे को लपेटना है। यहाँ से धागा रखकर 15 बार, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। धागे को काट देंगे और इसको नीचे की तरफ से हम काटेंगे।
डोरी को उल्टा घुमा लेंगे, खोल लेंगे और इसके अंदर सारे के सारे धागे इकट्ठे डाल देंगे। ये देखिए, यहाँ से दोनों को बराबर करते हुए यहाँ पर हम धागे से बांध देंगे। ये एक दो बार लपेटने के बाद जोर से अच्छे से गांठ लगा देंगे और धागे को काट देंगे। इसी प्रकार से एक और बनाएंगे। हमने दोनों फुम्मन बना लिए हैं। अब हम इसको बराबर कर देंगे, दोनों को यहाँ से पकड़ के बराबर यहाँ पर रख के हम दोनों को यहाँ से काट देंगे। आप देखिए बूट, बेबी का बूट बनकर तैयार है। बूट बनकर बहुत सुंदर लगता है और पहनने के बाद और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। इसको बांध देंगे। आप देखिए दोनों बूट बनकर तैयार हैं। आप देखिए दोनों बूट बनकर तैयार हैं। बूट बनकर बहुत सुंदर लगता है, पहनने के बाद और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। अगर बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी ही मिलेंगे guddikipotli में एक नई वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए guddikipotli. नमस्कार, धन्यवाद।